सब्क्राइब कीजिए ग्यान सेंटर को और बेल आइकन दबाई इलेटरिक और टेक्नोलोजी के वीडियो सबसे पहले देखने की नमस्कार दोस्तों ग्यान सेंटर चेनल में मैं भी पिन आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ और दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले है साइद इस डीटेल से यूट्यूब में कोई वीडियो नहीं है उस तरह से समझाने की कोशिज की है तो पूरा वीडियो देखीगा फिर देखने के बाद कोई भी सिंगल फेज का केल्कुलेशन हो वर्ट से एंपियर निकालने का और पावर फेक्टर के साथ तो बड़ी आसानी से आप कर सकते हैं तो यहां पर सबसे पहले हम बात करते हैं कि यह जो कैल्कुलेशन है यह सिंगल फेज के लिए है ठीक है मैंने क्लियर यहां पर मेंशन किया है थ्री फेज का थोड़ा अलग आएगा थ्री फेज में आजाएगा रूट थ्री इसमें रूट थ्री नहीं आता है, तो single phase के आद बात करेंगे, अगर आप बोल रहे हो, comment करके बताएंगे, तो हम three phase का भी calculation करेंगे, कि three phase में कैसे भाई, what से ampere निकाल सकते, with power factor, यहाँ पे calculation हमें करने से पहले, जो heading है हमारा उस पे दियान देने के जरूर है, तो यहाँ पे मैंने लिखा है, how to convert, what to ampere with power factor in single phase, तो यह जो convert है, यहाँ पे यह convert नहीं आता, कोई भी electric में कोई भी चीज calculate होती है, तो यह convert निकाल दीजिए, यहाँ पे आप याद रिखिए, calculate, how to calculate, यानि कि कोई भी चीज का यहाँ पे calculation होता है, convert नहीं होता है, तो यह बात एक जरूरी आप त्यान रखिए, अब हम example के साथ सुरूआत करते हैं, तो सबसे पहले हमने यहाँ पे example लिख रखा है, ताकि आपका और मेरा दोनों का time बज़े, ठीक है, तो यहाँ पे मैंने लिखा है, 4000 वोट है, हमारे पास एक जो load है, एक load में 4000 वोट है, 0.8 power factor है, जो हमने assume किया है, 4000 वोट assume किया है, 0.8 power factor हमने assume किया है, क्योंकि ज्यादा तर 0.8 ही हमारे घर के load में use होता है, 0.8 की बात करो, तो यह 99 के आसपास power factor होता है, हमें maintain करता है, 1 maintain होता नहीं है, इसलिए 0.8 हमने यहाँ पे लिख रखा है, ठीक है अब आगे बड़ते, 0.8 power factor है, और voltage की बात करो, तो single phase में ज्यादा तर 220-230 voltage रहते हैं, तो यहाँ पे मैंने 220 watt single phase का mention किया हुआ है, अब हमें इसमें से निकालना है ampere, तो हमारे पास कौन-कौन सी value है, यह watt है, power factor है, और voltage है, अब कैसे हम निकालेंगे, तो यहाँ पे ampere क value निकालने के लिए एक formula कामात है, जो formula है, तो पी upon to voltage equal to cos phi, ठीक है, अब हमारे पास सबसे पहले, यहाँ पे लेते हैं हम watt, तो watt हमारा 4000 watt है, यहाँ पे हम लोग सबसे पहले ले लेते हैं, यह 4000 watt ले लिया, बात में हमारा voltage है, 220, 220 divided by power factor, 0.8, यह हो गया हमारे इसका formula और यह हो गया calculation final, इसका जवाब क्या आएगा, मैंने मोबाइल से पहले कर रखा है, तो मैं आपको इसका जवाब दिखाता हूँ, और आपके साथ मोबाइल का screen भी share करता हूँ, ताकि आपको यहाँ पे समझ में ना आया यह चीज, तो मोबाइल से आप बढ़े आसानी से calculation कर सकते हैं, तो चलिए मोबाइल की screen की तरफ जाते हैं, सबसे पहले हम voltage लेंगे, तो 220 voltage है, और उसको divide करने वाले हम 0.8 power factor जो हमारा है, value निकल के आई 176, तो यह 176 आप याद रखिएगा, अब यह सब हटा देते हैं, अब लेते हैं, हम लोग करेंगे हम 176 से, जो value हमने याद रखी थी, तो final यह जवाब आया, 22.72 ampere, तो हमारा final calculation निकल के आया है, 22.72 ampere, तो आप सभी लोगों को यह problem हो रही थी, इसलिए मैंने video बनाया, और mobile की screen भी आपके साथ share की, यानि कि यह calculation में कोई भी problem है, तो mobile से भी आप कर सकते हैं, तो कोई भी single phase का load आज के बाद आपको निकालना है, तो इस तरह से बड़े आसानी से आप निकाल सकते हैं, तो वीडियो आपने देखा, आपको हमेशा की तरह आया होगा, पसंद पसंद आया है, तो वीडियो को like कर दीजिए, वीडियो को share कर दीजिए और हाँ चैनल को सब्क्राइब करना ना भूले, क्योंकि electric और technology के बहुत सारे वीडियो आने वाले हैं, जही हैं, वंदे मातरम